हेलो अस्सलाम वालेकुम my name is Sada Kakar and आज की वीडियो के साथ हमारा टॉपिक कंटिन्यू होता है ओलिगोसेक्राइड एंड पॉलीसेक्राइड जो कि हमारे पास carbohydrate के टाइप्स है। लास्ट वीडियो में हमने carbohydrate पढ़ा था और उसकी एक टाइप पढ़ी थी मोनोसेक्राइड। अब हम पढ़ेंगे ओलिगोसेक्राइड एंड पॉलीसेक्राइड। ओलिगोसेक्राइड में क्या होता है, हमारे पास टू से लेके टेन तक हमारे पास मोनोसेक्राइड प्रेजेंट होते हैं। मोनोसेक्राइड क्या होता है, हमारे पास एक शुगर का सिंपल यूनिट होता है, यानी हम ये कह सकते हैं कि जब बहुत ज़्यादा मोनोसेक्राइड मिल के एक बॉन्ड बना लेंगे, एक पॉलीमर बना लेंगे, तो वो हमारे पास carbohydrate बन जाएगा। बट जो ओलिगोसेक्राइड में है वो हमारे पास दो से लेके दस तक मोनोसेक्राइड जो है वो पाए जाते हैं। ये हमारे पास लेस स्वीट इन टेस्ट, यानी इनका टेस्ट जो होता है वो मीठा नहीं होता, इतना मीठा नहीं होता जैसे कि मोनोसेक्राइड का था। और ये less soluble in H two O, पानी में जो है ये बहुत कम सोल्यूबल होता है। अब इसमें एक आ रहा है डाइसेक्राइड, ये ओलिगोसेक्राइड था, ये डाइसेक्राइड था। डाई का मतलब होता है टू, सेक्राइड का मतलब होता है स्वीट। बट अगर हम यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि ये दो से दस तक है, तो जो दो वाली कैटेगरी है वो ये है डाइसेक्राइड, यानी दो मोनोसेक्राइड आएंगे तो उसको हम डाइसेक्राइड बोलेंगे, जिसमें हमारे पास एग्जांपल्स आते हैं कि जब हम ग्लूकोज को लेते हैं एक मोनोसेक्राइड को, दूसरा भी एक ग्लूकोज मोनोसेक्राइड लेते हैं, जब ये दोनों बॉन्डिंग बना लेंगे तो हमारे पास माल्टोस हासिल होगा, जो कि हमारे पास एक न्यू मॉलिक्यूल होगा। फिर हमारे पास जब दो सेक्राइड हम लेंगे तो उसके मिलाप से हमें क्या मिलेगा, लाइक के ग्लूकोज ले रहे हैं, दूसरा हम ले रहे हैं गैलेक्टोस, ये दोनों मोनोसेक्राइड लिए जिससे हमें मिला लैक्टोज। और ये हमारे पास है ग्लूकोज प्लस फ्रैक्टोज, जो कि हमारे पास बना रहा है सुक्रोज। हमारे पास जो माल्टोज है इसका मतलब होता है कि ये अल्कोहल वगैरह में पाया जाता है। जो कि लैक्टोज है इसका मतलब है दूध, दूध वगैरह में पाया जाता है लैक्टोज। और जो सुक्रोज है वो हमारे पास रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो हम चीनी यूज़ करते हैं सुक्रोज उसको बोलते हैं। यानी इन चीज़ों के मिलाप से हमें ये चीज़ें मिली है या इनकी बॉन्डिंग से हमें ये चीज़ें मिली है जो कि हमारे पास अल्कोहल में यूज़ होती है, दूध है और चीनी है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे जब दो मोनोसेक्राइड आके मिलेंगे किस तरह से वो मिलेंगे, किस बॉन्ड के थ्रू वो एक दूसरे से बॉन्ड बना लेंगे।
The bond between two monosaccharide is glycosidic linkage. ठीक है, जब हमारे पास दो मोनोसेक्राइड आएँगे और वो किस तरह से जुड़ेंगे, इस दौरान हमारे पास क्या होगा, water is removed during formation of this linkage. यानी जब ये दोनों मोनोसेक्राइड बॉन्ड बना लेंगे तब इस दौरान हमारे पास जो वाटर मॉलिक्यूल है वो रिलीज हो जाएगा। लाइक ये हमारे पास ग्लूकोज आया, ये फ्रैक्टोज आया, अब आके ये हमारे पास सुक्रोज बना लेंगे। तो ये इस इस तरह बना लेंगे कि यहाँ पे जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होगा और यहाँ पे होगा, यहाँ से जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो पूरा आ जाएगा और यहाँ से सिर्फ हाइड्रोजन आ जाएगा। सो ये बना लेगा H two O, water molecule remove हो जाएगा और ये हमारे पास आके ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बना लेगा, जो कि हमारे पास इस तरह की बॉन्डिंग फिर हमारे पास शो होगी। जैसे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है, इसके ज़रिए दो मोनोसेक्राइड जो है वो मिले हुए हैं, तो दरमियान में ऑक्सीजन बॉन्ड, ऑक्सीजन एटम के थ्रू ही ये दोनों मिले हुए हैं, तो इसको हम ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बोलते हैं, जो कि हमारे पास डाइसेक्राइड है, यानी दो मोनोसेक्राइड यहाँ पे मिल रहे हैं। अब हमारे पास तीसरा हम पढ़ते हैं कार्बोहाइड्रेट के टाइप्स को, जो है हमारे पास पॉलीसेक्राइड। पॉलीसेक्राइड हमारे पास होता है consist of many glucose monomers. वही बोला था कि जब बहुत ज़्यादा ग्लूकोज मोनोमर्स मिलेंगे तो हमारे पास एक पॉलीमर बना लेंगे जिसको हम पॉलीसेक्राइड बोलेंगे। हमारे पास उसमें क्या होता है, यूजुअली वो ब्रांच्ड होते हैं, उसमें ब्रांच्ड पॉलीमर आ जाते हैं, जिसमें एग्जांपल आगे जाके हम पढ़ेंगे, जिसमें स्टार्च है, सेलुलोज है और ग्लाइकोजन है। ये थ्री मेन एग्जांपल है पॉलीमर्स के, जो कि पॉलीसेक्राइड के हैं। अब पॉलीसेक्राइड क्या होता है, ये टेस्टलेस होता है, यानी टेस्ट इसका नहीं होता। Sparingly soluble in H two O, पानी में जो है वो सोल्यूबल होता है। और इसके एग्जांपल है हमारे पास starch, glycogen and cellulose. Starch हमारे पास पौधों में होता है, ग्लाइकोजन जो है वुमेन जब हमारे पास आ, हमारे ब्लड में, सॉरी ग्लाइकोजन जो है जब हम कोई मीठी चीज़ लेते हैं, यानी जो हमारा ग्लूकोज होता है वुमेन बीइंग का, वो वहाँ पे जब लीवर में स्टोर होगा उसको हम ग्लाइकोजन बोलेंगे। यानी ग्लूकोज जो वुमेन बॉडी में स्टोर होगा वो ग्लाइकोजन कहलाएगा, बट अगर वो पौधों में स्टोर होगा तो वो हमारे पास स्टार्च कहलाएगा। और इसी तरह सेलुलोज है, सेलुलोज जो कि पेपर वगैरह भी बनते हैं इससे। तो ये आगे जाके हम डिटेल से पढ़ेंगे इन तीनों को, स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेलुलोज को। तो तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल सदा kakar। न्यू वीडियो में मिलेंगे इसी स्टार्च, ग्लूको, ग्लाइकोजन और सेलुलोज टॉपिक के साथ। तो अगर मेरी वीडियोस पसंद आई हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए कि मैं अपनी वीडियोस को और कितना प्रमोट कर सकती हूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।